करीब साड़े आठ बजे महेंद्रगर में एक बड़ा हाथसा हुआ जहां पर बच्चों से बढ़ी एक बस पलट गई अब इसी मामले में बड़ी खबर सामने आ रही है स्कूल प्रिंसिपल दिप्ती राओ को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है आपको बता दें कि प्रिंसिपल दिप्ती राओं की बड़ी लापरवाही सामने आ रही है नशे में धुत जो बस ड्राइवर था उसे खेडी गाओं के ग्रामिडों ने रोका था और ड्राइवर के नशे में होने की सूचना जो है ग्रामिडों ने प्रिंसिपल को दी थी प् प्रिंसिपल को आपको बता दें कि सहलंग गाउं का रहने वाला है आरोपी बस ड्राइवर और उस वक्त वो नशे में धुत था जिसकी वज़ा से ये बड़ा हाथसा हुआ और इस हाथसे में छे मासुमों की जान चली गई तो अब प्रिंसिपल दिप्ती पर बड़ी लापरवाही सामने आई है नशे में धुत ड्राइवर की जानकारी जो थी वो उन्हें मिल गई थी हाथसे से पहले ही अगर यहाँ पर सही कदम उठा दिया होता प्रिंसिपल दिप्ती राव ने तो शायद ये बड़े हाथसे को र हो चुकी है तो इस पूरे मामले में स्कूल प्रिंसिपल दिप्ती राव को पुलिस ने हिरासत में लिया है बड़ी लापरवाही जो है वो सामने आई है यहीं इस पूरे स्कूल बस हाथसे के बाद परिवेहन मंत्री ने बड़ा फैसल लिया है स्कूल बसों की फिटनेस जो है वो चेक कराने के ऑर्डर दिये है परिवेहन मंत्री असीम गोयल ने इसके आदेश दे दिये हैं जिला शिक्षा अधिकारियों को भी एक सर्कूलर जारी करना होगा फिटनेस चेक करने के लिए ये सर्कूलर जारी किया जाएगा स्थानिय डिटियों को भी स्कूल के खिलाफ एफाईयार दर्ज करवाने के आदेश दे दिये गए हैं तो ये बड़ा एक्षन लिया है परिवेहन मंत्री असीम गोयल ने जहां स्थानिय डिटियों को स्कूल के खिलाफ एफाईयार दर्ज कराने के आदेश दे दिये गए हैं तो स्कूल प्रिइंसिपल को भी रासत में ले लिया है उसके बाद परिवेहन मंत्री का एब बड़ा फैसला महिंदरगड के कनीना में आज एक दुखदाई घटना हुई है सबसे पहले तो मैं परमपिता प्रमात्मा से उनके चर्नों विंती करूँगा दिवंकत आत्मां को शांती दे उन बच्चों को आत्मां को और परिजिनों को संबलने का एक संबल दें ताकत दें और मैंने एक दिए है उच्च अधिकारियों के एक कमेटी बनाई है जांच कमेटी एक चंदिगड के हमारे उच्च अधिकारी की अधिक्ष्टा में सारे पहलूं की जांच करेगी और हमने वहां लोकल डीटीयों को भी अधेश दिये हैं कि वह स्कूल के खिलाफ एक आइफाया दर्ज क करवाएंगे और जो हमारे MBA के अधिकारी हैं उनको भी हम देखते हैं कि अगर वो जांच में दोशी पाएगे कि कागज पूरे नहीं थे तो उनको भी सेस्पेंट करने की बात और मैं एक जानकारी के लिए बता दूँ हमने ऑलड़ी तीसरे महिने के अंदर इस बस का स्कूलों की हर्याना के सभी स्कूलों के जो वीकल्ज हैं उनकी फिटनेस की जांच कराएं और सभी जो हमारे DTOs हैं एक सर्कूलर टाइप जारी करेंगे DTOs को और स्कूलों की सारे हर्याना की जितने भी स्कूल के वीकल्ज हैं उनकी जांच को इस बस हाथ से पर राश्ट्रपती दॉपदी मूर्मो ने भी ट्वीट कर दुख जताया है उन्होंने ट्वीट में लिखा कि हर्याणा के महिंद्रगट जिले में स्कूल बस दुर्गटना में अनेक मासूम बच्चों की मृत्यू का समाचार प्रिदे विदारक है इश्वर शोक संतप्त माता पिता और परिजनों को ये खुरूर अगहात सेहने की शक्ती पर दान करें नगायल वोए बच्चों के शिग्र स्वस्थ होने की काम ना करती है तो ये टूइट किया देशकी राष्ट्रपती द्रॉपदी मूर्मू ने जहां उन्होंने अपनी सम्वेदनाय जाहिर की और दुख जताया पूरे हाथ से को लेकर इसी को लेकर प्यम मोधी ने भी हाथ सिक्ट को लेकर ट्वीट किया उन्होंने एक्स पर लिखा कि हर्याणा के महिंद्रगड में जो हाथ सा हुआ वो अत्यंत पीड़ा दायक है मेरी शोक समेदनाय उन सभी परिवारों के साथ है जिनोंने इस दुरगटना में अपने बच्चों को खो दिया है के साथ ही मैं सभी घायल बच्चों के शेख्र स्वस्थ होने की कामना करता हूँ राज्यसरकार की देखरेख में स्थाने परशासन पिड़तों और उनके परिजनों की हर संभव साहता में जुटा है तो पीम मोदी और राश्ट्रपती का इस पर ट्वीट आया जहां पर सभी ने अपनी जो समवेदनाय है वो परिजनों के प्रती व्यक्त की है और साथ-साथ ये आश्वासन भी दिया की पिड़तों और उनके परिजनों की सहायता के लिए हर संभव जो है वो सहायता कर रही है राज्यसरकार देश के ग्रह मंत्री अमिर्शाह ने भी महेंद्रगड बस स्कूल हाथ से पर ट्वीट कर दुख जताया है उन्होंने कहा कि स्कूल बस का दुरगटना गरस्थ होना बेहत दुखद है मेरी समवेदनाए मृतक बच्चों के शोक संतप्त परिजनों के साथ है इश्वर उन्हें ये दुख सहने की शक्ती परदान करे थानिय प्रशासन के द्वारा घायल बच्चों को सायता पहुंच पहुंचाई जा रही है उनके शिक्र स्वास्ते स्वस्थ होने की मैं कामना करता हूं तो ग्रह मंत्री अमिर्च श्याह का ये ट्वीट है जहां उन्हों लिखा कि मेरी समवेदनाए जो है वो परिवार के साथ है और स्थाने परशासन के द्वारा घायल बच्चों को जो भ कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने भी ट्वीट कर अपनी समवेदनाए प्रकट की है ट्वीट में उन्हें ने लिखा कि हर्याना के महेंद्रगर जिले में हुई बस दुरगटना में मासुमों की मृत्यू का समाचार बेहद दुखद है मैं सभी शोक संतप्त परिज़ अनों को अपनी गहरी समवेदनाई व्यक्त करता हूँ साथ ही सभी घायलों के जल्द ठीक होने की आशा भी करता हूँ वहीं मुखेमंति नायब सिंग सेनी ने भी महेंद्रगड कनीना हाथसे पर अपनी समवेदनाई प्रकट की की जाएगी मुख्यमंत्री नायव सिंग सैनी ने कनीना स्कूल बस हाथ से की जानकारी लेते हुए डिप्टी कमिशनर से फोन पर बातचीत की मुख्यमंत्री ने डिफ्टी कमिश्णर को फोन के माध्यम से ये आदेश दिया कि घायलों के इलाज के लिए फर संभव प्रयास किये जाए सुकूल बस के दुर घटना गर्स्त होने से मैं बहुत आहत हूँ मेरी समयंदने उन सभी सोक समत परिवारों के साथ हैं जिनों ने इस हादसे में अपने बच्चों को खोए है स्थानी अपरसासन गहलों के देखबाल के लिए पूरी तरह से मुस्ताइद है इस हादसे की जाच करवा करके जो भी दोस्य विकती है उसके खलाफ सक्त कारवाई की जाएगी और क्योंकि Code of Conduct लगावा है हम ये भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि बच्चों को जो जिनोंने अपनी जान गवाई है परिवारों को उचित मावजा और जो हॉस्पिटल में अडमिट हैं घायल है उनके इलाज के लिए भी सरकार कौन रूप से उनकी देखबाल के लिए त्यार है स्रीयम नायव सिंग सैनी ने भी ट्वीट कर पूरे हाथ से पर लिखा कि दुरगटना ग्रस्थ होने की बात से मैं काफी आहत हूँ साथ ही साथ कहा कि मेरी समवेदनाए उन शोक संतप्त परिवारों के साथ है जिन्होंने अपने मासूम बच्चे खोई है स्थाने पर शासन घायलों की साहता के लिए मुफ्टैद है सभी घायलों के शिग्र स्वस्थ होने की काम ना करता हूँ वही शिक्ष्या मंतरी सीमा त्रखा भी घायलों का हाल जानने के लिए रेवारी अस्पताल पहुंची क्या कुछ कहा उन्होंने आई आपको सुनाते हैं अज बड़ी है कि आज गर्स्टीड हॉलिडे है और स्कूल चल की हो रहा है फिर लापर वाही है कि सुबा बच्चों को जो बंदा लेने जा रहा है मैंने कहती है कि आज नवरात्रे भी हैं और उसके बाद जो बच्चे को सुबा बसिज लेने चाहती है वह अपने पॉइंट से लगबख पांच साड़े पांच निकलती है तो इस ड्राइवर ने जैसा बताया जा रहा है कि शराब पीवी थी तो इसने कितने बज़े पी और पीने के बाद ही पचास जिंदगियां एक बस में बैटी वी थी पचास घरों के बच्चे थे इनके पास वह ऐसे बंदे के हवाले हमने जिन्दगियां कर दी साथ पैसे एक ओडलते चारब्शें खाए उयलका है संचालगों से डरने की क्या बात है शिक्षा तो जो शिक्षा लियां एक ओड़ एक है जो मरें सरस्वति का मंधिर मांगते है अक्दीमिक शिक्षा और रानून नियम पढ़ाने का का म काम किया जाता है एचाह कर लिए और औ तो स्कूल चला रहे हैं उनको भी तो यह समयने की जरूरत है कारवाई क्या होगी कारवाई कारवाई वही होगी जो इस नॉम्स के अंडर आते हैं तो सारे स्कूल खुलो है आप यहां से अच्छोर कराएं पूरे प्रदेश को यह बताना चाहती हो कि आज स्कूल नहीं खुल करके हमें एफिडेविट दें कि हम ऐसा काम हम एकाउंटेबल होंगे हम नहीं करेंगे ताकि कानूनी कारवाई से कोई व्यक्ति बचेना दूसरी बात कि जो इनकी ट्रांसपोर्टेशन के वहिकल्स हैं उनका भी एफिडेविट यहीं देंगे कि हमारी गाडियां जो इनकी गाडियों को चला रहे हैं वो शराब की अवस्था में पाए गए तो जिम्मेवारी पूरी तरह इनकी होगी और अभी भी आप देखेंगे कि जहां ये एफ आई आर उस ड्राइवर के खिलाफ दर्ज होगी वहीं साथ में प्रिंसिपल और ओनर तीनों के खिलाफ जाएगी वही न्यूज 18 पर भी उन्होंने खास बात चीत की शिक्षामंसरी सीमत्रखा ने और कहा कि किसी भी दोशी को बक्षा नहीं जाएगा इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी साफ किया कि चालत नशे में था इसलिए ये हादसा हुआ है और स्कूल को अब इस पूरे म कामले में शोकॉज नोटिस जो है वो भेज दिया गया है जिसी के साथ सीमत्रखा ने ये भी कहा कि स्कूल के खिलाफ जो है वो सक्त से सक्त कारवाई होगी स्कूल चल रहा था जो पूरी तरह से गयर कनोनी एक्टिविटी है इनकी दूसरा जानकरी के मताबिक कि जो व्यक्ति बस चला रहा था शायद उसने शरापी रखी थी और जो गाड़ी है पेड़ से टकराई जिसमें साथ या आठ बच्चों की कैजुएल्टी हुई है इस ह और दो एक बच्चे थोड़ा अभी हलात के मताबिक थोड़ा सीरियस है पर जान को खत्रा नहीं है ऐसा डॉक्टर बता रहे हैं वो कहरे हैं जैसे किसी को थोड़ी चोट ज्यादा आई है तो उसका सरजरी हो सकती है और वो टाइम लेगा थोड़ा ठीक होने में तो यह यह हरा के हल आता है किस-किस के खेलाब कानूनिक आरवा यह इस वक्त आप लोग करने वाले हैं जिस जिसने कानून थोड़ा उन सबके खेलाफ कानूनिकारोण्य हूगी होगी स्कूल जो संच्शान अरच कानून忘ल एकिस दह गया और बिलकुल कारवा स्पताल में और इसके सार्थ वहाद वो स्युद्छा मंत्री का कि हाँ वहां स्युक्ति पूर्ट म Consumer कि जा रहा है वहां पर भी जagan और प्रिजनों से भी मुलागाइगी कि आने वाले समय में ना सिर्ण ड्राइवर के खिलाब कारवाई बलकि जो स्कूल संचालक है उसके खलाब भी कानूनी कारवाई की जाएगी क्योंकि आज शुट्टी का दिन था और बावजू दिसके स्कूल को खोला गया था जिसके चलते एक बड़ा हाथसा हुआ और छे छात्रों की मौत हो गई द्रम विशर्मा न्यूज 18 रेवाडी तो शिक्षा मंद्री के साथ साथ कैबिनेट मंद्री बनवारी लाल पुरोहित भी अस्पताल पहुँचे उन्होंने घायर छात्रों का हाल चाल जाना साथ ही साथ चकित सको को उचित इलाज की भी आदेश जो है उन्होंने दिये है आज इस मत्रिक आस्पिटल के अंदर में 12 बच्चे एडमिट हैं आप पांच आईशू में हैं और साथ जर्नलवार्ड में है तो अभी उनके जर्नलवार्ड के जो बच्चे उनसे में मिलके आया हूं और मैं जिन बच्चों की जान गई है उनके परिवार के समयदना प्रकट करता हूं और जो बच्चे अभी दाखिल हैं उनकी रिकवरी के लिए इस वर से प्राथना करता हूं जल्दी से ठीप हो और जो भी आपके स्कूल की जो परवाई हुई है दोक्तर के कि जो बच्चे हैं एडमित हैं उनके ilaz में किसी तरह की कोताई ना बरते जाए और हॉश्छेल का परसासं से में कही आघ अगर किसी तरह की कोई गंभिरता दिखे